रास्ट्री वन नीती और वन अधिकार अधिनियम सन 2006 पिछले 150 वर्षों से आदिवासी विभिन तरीकों से संघर्ष करके जंगल पर अपने अधिकारों के लिए लड़ते रहे हैं इन संघर्षों के फलस्वरूप सन 1988 में केंद्र सरकार ने रास्ट्री वन नीती की घोशना की इस नीती में माना गया कि वनों के सनरक्षन और विकास में आदिवासीयों और ग्राम समुदायों की अहम भोमिका होगी उसके अनुसार वनों का उपयोग इस तरह करना होगा जिससे वनों के आसपास रहने वालों को रोजगार मिले इस नीती ने यह भी स्विकारा कि आदिवासी और अन्य वनाश्रित समुदायों को अपनी जरूरतों के लिए वनों का उपयोग करने का अधिकार है इस नीती के तहट संयुक्त वन प्रबंधन कारिक्रम चलाए गया जिनके अंतरगत आदिवासियों को जंगल से चारा जलाव लकडी वा लगू वनोपज इकठा करने का अधिकार मिला और वन विभाग के तहट रोजगार भी मिला लेकिन साथ साथ उन पर दबाव बनने लगा कि वे खेती हर जमीन पर अपना अधिकार छोड़ दें ताकि वहाँ पेड उगाए जाएं इसी समय देश के विभिन हिस्सों में बाग को बचाने के लिए बाग अभ्यारन और रास्टिय उद्ध्यान इस्थापित किये गया जिस से लाखों आदिवासी बे दखल हुए इस बीच देश भर में आदिवासियों की बढ़ती बधाली पर चिंता होने लगी और सन 2006 में संसदने लंबे विचार और वाद विवाद के बाद वन अधिकार अधिनियम सन 2006 पारित किया इस अधिनियम ने पहली बार यह स्विकार कि कि पिछले 200 वर्षों में आदिवासियों को उनके अपने वनों पर पारमपरिक अधिकारों को नमान कर उनके साथ अन्याय किया है यह भी स्विकार किया गया कि वनों का संरक्षन या विकास आदिवासियों के अधिकारों की बहाली के बगैर संभाव नहीं है इस कानून के द्वारा आदिवासियों वा जंगल के अन्य पारमपरिक उभोकताओं को वनों पर उनके पारमपरिक अधिकार और जिस भूमी पर वे खेती कर रहे थे उन पर उनका स्वामित्व दिया गया अगर इस कानून का सही तरह से अमल हो तो आदिवासियों वा वनों पर आश्रित अन्य लोगों पर सदियों से किये गए अन्याय की समाप्ती हो सकेगी इस कानून के बनने के समय कई लोग जो वनसन रक्षन के पक्षधर थे उन्होंने चिंता जाहिर की थी कि इसका दुरुपियोग हो सकता है कुछ लोग अपने अधिकारों का घरेलू उपियोग की जगह व्यवसाइक उपियोग कर सकते हैं जिससे वनों के और तेजी से कटने की संभावना हो सकती है इसके विपरीत अन्य लोगों का मानना था कि आदिवासी जो सदियों से वनों की रक्षा करते आ रहे हैं उनके अधिकार सुरक्षित होने से वे जंगलों की रक्षा हमसे बहतर कर सकते हैं